बॉलिवुड के शुरुआती दिनों में एक्टिंग को एज़क करियर ज्यादा प्रैफर नहीं किया जाता था क्योंकि नाचने गाने वालों को समाज में ज्यादा अच्छा नहीं समझा जाता था लेकिन वक्त बदला समाज बदला और हर वर्ग के लोगों ने बॉलिवुड में एंट्री मारने शुरू कर दी इन सब में रॉयल फैमिलीस से संबन्द रखने वाले लोग भी शामिल हो गए पर क्या आप बॉलिवूड सितारों में रॉयल फैमिली से तालूक रखने वाले स्टार्स को जानते हैं? आईए आपको मिलवाते हैं ऐसी ही कुछ स्टार्स से सोहा एंड सैफ अलिखान जी हाँ ये दोनों सबसे चर्चित रॉयल सेलेप्स हैं सैफ अरसोहा के पिता स्वर्गिये मनसूर अलिखान पटौदी 1952 से 1971 तक पटौदी के नवाब थे 2011 में नवाब आफ पटौदी का रुत्बा सैफ अलिखान के पास है अदिती राव हाइदरी असम के पूर गवर्नर अकबर हाइदरी की पड़ पोती हैं उनके नाना राजा जे रामेश्वर राव वनापर्थी राज्ये का प्रशासन संभालते थे किरन राव जी हाँ आमिर खान की पतनी किरन राव भी रॉयल खांदान से तालुक रखती हैं उनके दादा जी रमेशो राओ तेलंगाना स्टेट के महाबूब नगर जीले में रवनापार्थी के राजा थे भागशरी मैंने प्यार किया कि चुलबुली हिरोईन भागशरी का संबंद भी रॉयल खराने से हैं उनके पिता विजे सिंग राओ माधो राओ महराश्टर के सांगली के वर्तबान राजा है अलीसा खान का फिल्मी करियर तो जादा चल नहीं पाया लेकिन वो मुहम्मद नवाब गजियोद्दीन खान के रॉयल खांदान से तालुक रखती है रिया सेन और राइमा से ग्लैम्रस एक्टरस रिया और राइमा त्रिपुरा के रॉयल खराने से संबंद रखती हैं उनके परदादी बरोदा के महराजा सयाजी राओ गायकवार त्रिटे की इकलोती संतान थी सोनल चोहां, जन्नत फिल्म की अभिनेतरे सोनल मैनपुरी उत्रप्रदेश के रॉयल राजपुत घराने से संबंद रखती है इंडिया की तमाम तरह की खबरों के लिए हॉट इंडियन निउस को सब्सक्राइब करना ना भूले